आज मैं आप लोगों को cloud storage के बारे में बताऊंगा A to Z. Hi guys, मेरा नाम है Kripesh Adwani और यहाँ पर मैं आप लोगों को हेल्प करता हूँ एक बेटर सॉफ्टवेयर परचेजिंग डिसीजन लेने के लिए। तो रिसेंटली मैं यहाँ पर अभी एक cloud storage के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं include करूँगा best cloud storage in India. उसमें मैं डिटेल टेस्ट करूँगा, डिटेल रिव्यूज़ करूँगा, कंपैरिजन भी करूँगा। तो अगर आप लोगों के कुछ सजेशंस हों तो वो आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा cloud storage का क्या फंडा होता है, कैसे Work करता है, क्या इसका एडवांटेज होता है, क्या इसके डिसएडवांटेज होते हैं, किसे इसे यूज़ करना चाहिए और किसे इसे अवॉइड करना चाहिए। Cloud storage क्या होती है? Cloud storage लेमैन टर्म्स में समझाऊं तो ये वो डेटा होता है जो ऑनलाइन स्टोर रहता है। जैसे आपकी जो फोटोज हो गई, आपके डॉक्यूमेंट्स हो गए, वो यूजुअली हमारे कंप्यूटर या मोबाइल में स्टोर रहते हैं, तो ये लोकली स्टोर रहते हैं। Cloud storage में ये डेटा ऑनलाइन स्टोर रहता है
आपने कभी गूगल की सॉफ्टवेयर सीडी देखी है कभी बिकते हुए? नहीं है, वो सारी क्लाउड के अंदर है। क्लाउड सीडिंग बोलते हैं इसको।
ना। ऑनलाइन का मतलब ये नहीं है कि ये बादल में स्टोर होता है, बादल में नहीं होता है, ये ये स्टोर होता है दूसरे डेटा सेंटर्स में। वहाँ पे बड़े-बड़े डेटा सेंटर्स होते हैं, टीबीज में डेटा सेंटर्स होते हैं, पेटाबाइट्स में डेटा सेंटर्स होते हैं। वहाँ पे आप लोगों को उसका एक छोटा सा पोर्शन मिल जाता है। सो आप उस डेटा को कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो वाया इंटरनेट। अब आपको ये मिलेगा कैसे? जैसे ही आप लोग जीमेल पे साइन अप करते हो तो यहाँ से आपको फ्री स्टोरेज मिल जाती है गूगल ड्राइव के थ्रू। वैसे ही बाकी भी प्रोवाइडर्स हो गए जहाँ से आपको फ्री स्टोरेज मिल जाती है, ड्रॉप बॉक्स हो गया, वन ड्राइव हो गया। तो आप लोगों को दस से लेकर के दो से लेकर के पचास जीबी के बीच में आपको फ्री स्टोरेज मिल जाती है इन सारे प्रोवाइडर्स के थ्रू। अगर आपको उसके ऊपर चाहिए तो फिर आपको इसके लिए पे करना पड़ता है। कितना पे करना पड़ता है इसका यूजुअली मंथली रेंटल रहता है और उसका मंथली रेंटल डिसाइड होता है कि आप कितनी स्पेस यूज करने वाले हो। दस जीबी यूज़ करने वाले हो, पचास जीबी यूज़ करने वाले हो, एक टीबी, पाँच सौ एम बी, उसके बेसिस पे आपका रेंटल डिसाइड होता है। अब बिगनर्स के मन में ये कंफ्यूजन होता है कि मान लो मैंने दस जीबी की एक फाइल अपलोड कर दी तो मुझे अगले महीने पेमेंट नहीं करनी है। ऐसा नहीं है, जब तक आपने स्टोरेज आपके पास रहेगी उसमें आपको जितना डेटा डालना है डालो, जितना डेटा नहीं डालना है मत डालो, अगले महीने नहीं डालो, फिर भी आपको उसका मंथली पेमेंट देना पड़ेगा। अब इसको परचेज कहाँ से करें? परचेज करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन है, गूगल ड्राइव है, वन ड्राइव है, ड्रॉप बॉक्स है। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि इंडिया में अच्छे अच्छे ऑप्शन कौन से हैं। तो अब इसको यूज कैसे करना रहता है, जैसे कि मैंने बताया कि आप लोग इसको वेब या सॉफ्टवेयर के थ्रू एक्सेस कर सकते हो एंड वहां पर आपको फाइल मैनेजर मिल जाता है जिसके लिए, जिसके थ्रू आप इसको काफ़ी ईजिली यूज कर सकते हो, फाइल्स को शेयर कर सकते हो, फाइल्स को डिलीट कर सकते हो, कुछ लिख सकते हो, कुछ डाल सकते हो, कुछ देख सकते हो। तो वो फाइल मैनेजर के थ्रू इजीली इसे यूज किया जा सकता है। क्या सारी cloud storage सेम होती है? जी नहीं, सारी cloud storage सेम नहीं होती है। सबके अलग-अलग फैक्टर्स रहते हैं। कोई कन्वीनियंस पे ज़्यादा ध्यान देता है, कोई सिक्योरिटी पे ज़्यादा ध्यान देता है, कोई स्पीड पे ज़्यादा ध्यान देता है, कोई एक ओवरऑल यूज़र एक्सपीरियंस पे ज़्यादा ध्यान देता है। तो अलग अलग फैक्टर्स रहते हैं अलग अलग जितनी भी कंपनीज है सबकी अलग अलग स्ट्रेंथ्स हैं। मैं अगेन इसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो जब मैं बनाऊंगा Best Cloud Storage पे, तब इसे include कर दूंगा। अब इसकी Cost क्या आती है, जैसे कि मैंने कहा कि इसकी मंथली Cost आपको पे करनी पड़ती है, डिपेंड करता है कि आप लोग कितना साइज ले रहे हो उस हिसाब से इसकी Cost बनती है। किसी किसी cloud storage में लाइफ स्टोरेज लाइफ टाइम का भी ऑप्शन रहता है, बाकियों में मंथली रहता है या फिर ईयरली रहता है। क्या आपका डेटा Safe रहता है cloud storage में? ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी cloud storage खरीद रहे हो, क्या वो आपके डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, क्या वहाँ पे इंक्रिप्शन पॉलिसीज है कि नहीं है। जब मैं बाइंग गाइड का वीडियो बनाऊंगा तब मैं इसे डिटेल में डिस्कस कर लूंगा कि इंक्रिप्शन कैसे होता है, जीरो इंक्रिप्शन पॉलिसी क्या होती है, ये सारी चीज़ें। अब अगर मैं इसके Advantages की बात करूँ तो सबसे पहला ये है कि आपके लोकल स्पेस बचाता है, जो भी आपके कंप्यूटर में मोबाइल में आपको वहाँ पर रखने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे इसे क्लाउड पर अपलोड कर सकते हो एंड then अपने local hard drive hard disk से इसे डिलीट कर सकते हो। सेकेंड है सिक्योरिटी को लेकर कि अगर आपका कभी लोकल डिवाइस चोरी हो गया या कुछ डिजास्टर हो गया, फायर हो गई, करप्शन हो गया, जो भी हो गया, तो आपके पास एक सेकेंडरी कॉपी रहेगी आपके cloud storage के ऊपर। तीसरा फायदा इसका वर्जनिंग को लेकर के। वर्जनिंग का अगर मैं आसान भाषा में समझाऊं तो मान लो एक डॉक्यूमेंट है जिस पे मैंने आज काम किया, फिर मैंने उस पर पाँच दिन बाद भी काम किया। अब मैं मुझे लग रहा है कि यार नहीं, जो मैंने उस पर काम किया है मुझे वो पहले वाला वर्जन ही चाहिए था, तो वो होती है वर्जनिंग कि आप पहले वाले वर्जन पे स्विच कर सकते हो अगर आप लोग cloud storage पे काम कर रहे हो तो। आप जैसे अंडू जैसे यूजुअली हम लोग करते हैं, ये अंडू ही होता है, बस इसका टाइम ज़्यादा हो जाता है कि हम लोग चार दिन पहले अंडू कर सकते हैं, छः दिन पहले कर सकते हैं, पंद्रह दिन पहले कर सकते हैं। तो ये होती है वर्जनिंग। तो आपको cloud storage में वर्जनिंग भी मिल जाती है। वर्जनिंग के साथ मिलता है trash option. Trash again recycle bin जैसा होता है, तो अगर कुछ भी आप लोग डिलीट कर देते हो और अगर फ्यूचर में आपको उसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है तो 30 दिन रहते हैं, किसी किसी में 180 डेज रहते हैं। Then again cloud storage में ट्रैश का ऑप्शन रहता है, लेकिन कितने दिन का रहता है वो डिपेंड करता है कि आपने कौन सी cloud storage ली है। तो अगर कभी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ डिलीट हो गई तो उसे वापस रिस्टोर किया जा सकता है cloud storage के ऊपर। अगला जो इसका फायदा है वो है कि आप लोग इसे कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, कि आप लोगों के पास आपका डिवाइस नहीं है तो भी कहीं से आप लॉगिन करके इसे एक्सेस कर सकते हो वेब के थ्रू, आपके एंड्रॉयड डिवाइसेस के थ्रू। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो जाता है। नेक्स्ट है शेयरिंग को लेकर के। आप लोगों ने गूगल डॉक्यूमेंट शेयर करे होंगे, लोगों के साथ लिंक शेयर करे होंगे, लोगों के लिए फॉर्म भरे होंगे, तो वो होती है शेयरिंग। लेकिन cloud storage में और भी अच्छे शेयरिंग के ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि आपने पासवर्ड सेट कर दिया, आपने लिमिट सेट कर दी कि इसे दस बार ही कोई ओपन करके देख सकता है, आपने एक एक्सपायरी डेट सेट कर दी कि दस दिन बाद ये एक्सपायर हो जाएगा। तो इस टाइप से आप लोग शेयरिंग अच्छे लेवल पे कर सकते हो cloud storage के थ्रू। नेक्स्ट है डेटा करप्शन प्रिवेंट करता है ये। आपकी लोकल हार्ड डिस्क के क्रैश होने के चांसेस ज़्यादा है कंपेयर टू वो डेटा जो आपने cloud storage पे रख के रखा है। Cloud storage वाले प्रोफेशनल लोग रहते हैं, उनका ये काम प्रोफेशनल ही रहता है, तो यूजुअली वो लोग कॉपीज़ बना के रखते हैं डेटा की, एंड एक रेट सिस्टम का यूज़ करते हैं, रेट फाइव, रेट सिक्स, ये सारे सिस्टम होते हैं जहाँ पे आपकी डेटा की कॉपीज बनती है। तो इन सिस्टम के थ्रू आपका डेटा ज़्यादा सिक्योर रहता है। अगर कोई हार्ड डिस्क करप्ट भी हो जाए उनके एंड से भी, तो भी उनके पास कॉपीज रहती है एंड आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपकी हार्ड डिस्क कब करप्ट हुई थी, कब वापस आई थी, कब नहीं लगी है, तो वो सब ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो cloud storage पे आपका डेटा करप्शन प्रिवेंट हो सकता है। अगला है download and upload as per requirements. जब भी आपको किसी भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहे तब आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, किसी को अपलोड करना है आप अपलोड कर सकते हो, तो वो cloud storage में काफ़ी ईजिली होता है। एंड मैं जो अपने डॉक्यूमेंट्स हमेशा रखता हूँ अपनी cloud storage के ऊपर, वो है मेरे डॉक्यूमेंट्स, पैन, आधार, लाइसेंस, ये जितने भी मेरे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है वो हमेशा मेरे cloud storage पे रहती है। किसी भी काम के लिए मुझे उस डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है तो ईजिली वो मैं अपने cloud storage से एक्सेस कर लेता हूँ। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है सिंकिंग को लेकर के। अब मान लो मैं यहाँ पे अपने एंड्रॉयड प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा हूँ एंड मैंने उसको सेव किया एंड अपना सिस्टम बंद कर दिया, तो जो भी मैंने काम सेव किया वो मेरी लोकल कॉपी में तो सेव हुआ ही है। अगर मैंने कोई एक cloud storage लेके रखी है एंड उसमें सिलेक्टिव सिंक का ऑप्शन है, तो जैसे ही मैं यहाँ पे चेंजेस करूँगा एंड वाईफाई के साथ कनेक्ट करूँगा, वो चेंजेस मेरे cloud storage पर भी हो जाएंगे। इसे कहते हैं सिलेक्टिव सिंक, कि आपको जो भी अपने प्रोजेक्ट को सिंक करना है आप लोग उस पर काम करते जाओ एंड वो ऑटोमेटिकली cloud storage पे सेव होते जाएंगे। ये सिर्फ प्रोजेक्ट्स के लिए नहीं है, बाकी भी चीज़ें हो गई, फोटोज़, वीडियोज़, जो भी आप लोगों को करना है आप लोग कर सकते हो। अब अगर मैं इसके डिसएडवांटेज की बात करूँ तो you have to pay rental fees या फिर ईयरली फीस या फिर लाइफ टाइम कोई एक्सेस करने के लिए इसको फीस देनी पड़ेगी। तो ये फ्री नहीं है, आपको कुछ यहाँ पे पेमेंट करनी पड़ती है। सेकंड जो इसका डिसएडवांटेज है वो ये है कि आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए एक अच्छी स्पीड में, अपलोड हो सके, डाउनलोड हो सके, इतना आपका इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। मिनिमम मेरे हिसाब से टू एम बी पी एस का होना चाहिए अगर आपको इसे एक्सेस करना है तो। तीसरा इसका डिसएडवांटेज ये है कि आपको इन कंपनीज को अपने डेटा के लिए ट्रस्ट करना पड़ेगा कि क्या वो आपका डेटा सही से रखेंगे, क्या वो किसी के साथ शेयर तो नहीं करेंगे, क्या इंक्रिप्शन रहेगा, क्या इनकी प्राइवेसी पॉलिसीज़ है। तो वो सब मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा अपने होस्टिंग वाले वीडियो में, अच्छे से डिटेल टेस्ट मैं करके बताऊंगा आपको कि कौन सी अच्छी है और किस पे आप लोग ट्रस्ट कर सकते हो। क्या आप लोगों को एक cloud storage लेना चाहिए? आप लोग ऑलरेडी एक cloud storage को यूज़ कर रहे हो फ्री में, गूगल ड्राइव के थ्रू, गूगल फोटोज़ के थ्रू, आई क्लाउड के थ्रू, वो आप लोग ऑटोमेटिकली यूज़ कर रहे हो। एंड सिर्फ फोटोज़ के लिए ही अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो आपको पेड ऑप्शन की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अनटिल एंड अनलेस आप लोग बाथरूम में जाके सत्ताईस फोटोज़ क्लिक करके आते हो। तो यूजुअली आपको आपके पर्सनल फोटोज़ और डॉक्यूमेंट्स के लिए पेड ऑप्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप लोग कुछ ऐसा काम कर रहे हो जिसके थ्रू आपको अर्निंग होती है, उस डेटा के थ्रू आपकी रोजी रोटी चलती है, तो उस डेटा का एक बैकअप रहना बहुत ज़रूरी है। एक ऑफ सर्वर बैकअप होना बहुत ज़रूरी है ताकि किसी भी वर्स्ट केस सिनेरियो में आप लोगों के पास कुछ डेटा रहे ताकि आप लोग अपना काम वापस से शुरू कर सको। जैसे मेरे जितने एंड्रॉयड प्रोजेक्ट्स हैं वो मैंने क्लाउड पे डाल के रखे हैं, जो भी मेरे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी मेरे इंपॉर्टेंट फुटेजेस हैं, और प्रोजेक्ट्स में कुछ कीज़ वगैरह होती है जिसके थ्रू आप लोग अपने प्रोजेक्ट्स को अपलोड नहीं कर सकते हो, तो उनकी भी मैंने एक कॉपी रख के रखी है। तो इस टाइप से आप लोगों के पास एक ऑफ सर्वर बैकअप होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सो आई होप आप लोगों को cloud storage समझ में आ गया होगा। मैं Best Cloud Storage का वीडियो ले आऊँगा। अगर आप लोगों के कुछ सजेशंस हो जो आप लोग चाहते हो कि मैं उसे include करूँ तो उन सजेशंस को नीचे कमेंट्स में डाल दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.